गाइस क्या आपको ये पता है कि कौन से दो रिवर्स के कॉन्फ्लुएंस के बाद आपकी रिवर गंगा की फॉर्मेशन होती है? ठीक है, उसके बाद क्या आपको ये पता है कि रिवर धौली गंगा और रिवर अलकनंदा कौन से पॉइंट पे आके मीट करते हैं? रिवर मंदाकिनी और रिवर अलकनंदा कौन से पॉइंट पे आके मीट करते हैं? ठीक है, उसके बाद राजाजी नेशनल पार्क से कौन सा इंपॉर्टेंट रिवर गुजरता है? ठीक है, राजाजी नेशनल पार्क कौन सी स्टेट में है और हाईएस्ट डैम ऑफ इंडिया कौन से रिवर पे है? ठीक है, ये सब क्वेश्चंस का आंसर हमें मिलेगा आज के इस सेशन में, आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट रहेगा, कहीं पे सेशन स्किप नहीं करना। मैं शोएब वेलकम करता हूं आपका Study Point-JK में। ठीक है, तो गाइज अगर आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया प्लीज कर ले, ताकि इस तरह की जो भी इंपॉर्टेंट वीडियोस हमारे एंड से आती हैं उसका नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। साथ ही साथ टेलीग्राम पे इसका पीडीएफ आपको मिल जाएगा। कल हमने यहाँ तक कवर कर लिया था ट्वेंटी क्वेश्चन तक, ठीक है, पार्ट फर्स्ट में हमने यहाँ तक कर लिया था कवर। जिनसे पार्ट फर्स्ट स्किप हुआ है आपके लिए मैं उस वीडियो का लिंक दे दूंगा इसी वीडियो की डिस्क्रिप्शन में। ठीक है, आज हम करेंगे यहाँ से ट्वेंटी वन क्वेश्चन से। तो यहाँ पे गाइस देखिए ट्वेंटी वन क्वेश्चन क्या कह रहा है, भागीरथी रिवर ओरिजिनेट्स फ्रॉम, बताइए कहाँ से ओरिजिनेट होता है आपका भागीरथी रिवर। ठीक है, मैंने आपको क्या कहा था, हम सबसे पहले पढ़ेंगे नदर्न रिवर्स को। ठीक है, नदर्न रिवर्स में हम पढ़ेंगे ब्रह्मपुत्रा, इंदस और गंगा रिवर को। उसके बाद हम आएंगे पेनिनसुलर रिवर पे, जिसपे हम करेंगे वेस्ट फ्लोइंग रिवर और ईस्ट फ्लोइंग रिवर। ठीक है, कल हमने इंदस रिवर और उसकी ट्रिब्यूटरीज को कवर कर लिया था, आज हम गंगा रिवर को कवर करने की कोशिश करेंगे, जो हो सका तो ट्रिब्यूटरीज हमारी नेक्स्ट पार्ट में आ जाएंगी। ठीक है, अब यहाँ पे बताएं आपके भागीरथी रिवर कहाँ से ओरिजिनेट होता है और भागीरथी रिवर क्यों इंपॉर्टेंट है अभी आपको आगे पता चल जाएगा। ठीक है, ऑप्शन है सतोपंथ ग्लेशियर, गोमुख ग्लेशियर, गंगोत्री ग्लेशियर या हुकर ग्लेशियर। ठीक है, इसका जो राइट आंसर है वो है आपका C one, that is Gangotri glacier. यहाँ से ओरिजिनेट होता है आपका भागीरथी रिवर। ठीक है, अभी यहाँ पे नीचे इमेज में, यहाँ पे नीचे मैंने मैप में आपको सारी चीजें क्लियर करनी है। ट्वेंटी टू क्वेश्चन यहाँ पे बताएंगे क्या रहा है, which dam is on Bhagirathi river, बताएं कौन सा डैम है भागीरथी रिवर पे। बगलीहार डैम है, ठीक है, उसके बाद नीमू डैम है, उसके बाद डलहस्ती डैम है, या है आपका टिहरी डैम। ठीक है, तो मैं आपको बता दूं इसका जो राइट आंसर है वो आपका D one, that is Tehri dam. अगर आपको बताए क्वेश्चन एग्जाम में देखने को मिलता है हाईएस्ट डैम ऑफ इंडिया बताए कौन सा है, ठीक है, तो मैं आपको बता दूं वो है आपका टिहरी डैम। इसीलिए हमारे लिए इंपॉर्टेंट है ये टिहरी डैम जानना कि कौन से रिवर के ऊपर है। ठीक है ना, चीजें बिल्कुल क्लियर रखना। अब यहाँ पे बताओ ट्वेंटी थ्री क्वेश्चन, उसके बाद हम चलेंगे मैप पे। अलकनंदा रिवर ओरिजिनेट्स फ्रॉम, कहाँ से ओरिजिनेट होता है आपका अलकनंदा रिवर? ठीक है, सतोपंथ ग्लेशियर से, गोमुख ग्लेशियर से, सिरकी ग्लेशियर या हुकर ग्लेशियर। इसका जो राइट आंसर है वो है आपका ए वन, सतोपंथ ग्लेशियर से ओरिजिनेट होता है आपका अलकनंदा रिवर। ठीक है, अब देखो हमने अलकनंदा रिवर और हमने भागीरथी रिवर के ओरिजिनेशन के बारे में हमने क्यों पढ़ा, यहां पे इमेज में आपको करता हूं मैं क्लियर। ठीक है, ये देखो यहां पे आपका ये है हिमाचल प्रदेश और उत्तराखंड का बॉर्डर, बॉर्डर ठीक है, यहां पे है ये आपका उत्तराखंड। ठीक है ना, अब यहां पे देखें ये आपका गंगोत्री ग्लेशियर, यहाँ से ओरिजिनेट होता है आपका कौन सा, भागीरथी रिवर। ये देख सकते हैं यहाँ पे लिखा हुआ है भागीरथी रिवर, ठीक है। मैं थोड़ा जूम कर लेता हूँ। उसके बाद यहाँ पे देखिए ये है आपका अलकनंदा रिवर, ठीक है, अलकनंदा रिवर ये, और ये है आपका भागीरथी रिवर। अलकनंदा रिवर कहाँ से ओरिजिनेट हुआ, सतोपंथ ग्लेशियर से, अभी हमने ऊपर रीड किया, ठीक है। गंगोत्री ग्लेशियर आपका कौन से रीजन में फॉल करता है, गोमुख में, ठीक है ना। अब सतोपंथ ग्लेशियर से ओरिजिनेट होता है आपका अलकनंदा रिवर। उसके बाद देखें देवप्रयाग एक ऐसा पॉइंट है, देवप्रयाग एक ऐसा रीजन है, ठीक है, जहां पे भागीरथी रिवर और अलकनंदा रिवर एक दूसरे को मीट करते हैं, ठीक है। आप इनके मीट करने से क्या होता है, जो रिवर गंगा है उसकी फॉर्मेशन हो जाती है, ठीक है ना। यहाँ पे देख रहे हैं गंगा जो है वो ओरिजिनेट नहीं हुआ, कहाँ से, गंगोत्री ग्लेशियर से। गंग, गंगोत्री ग्लेशियर से ओरिजिनेट होता है आपका भागीरथी रिवर, ना कि गंगा, ठीक है। और अलकनंदा रिवर ओरिजिनेट होता है सतोपंथ ग्लेशियर से। इन दो ग्लेशियर से, ठीक है, सतोपंथ ग्लेशियर में बता दूं ये आपको ग्रेटर हिमालय में है, ठीक है ना। अब इन दो रिवर के मीट करने के बाद देवप्रयाग पे फिर गंगा की फॉर्मेशन होती है। मेरी बात समझ रहे हो ना, इसलिए हमने भागीरथी रिवर और अलकनंदा रिवर को हमने यहाँ पे इनका ओरिजिनेशन देखा, ठीक है। अब कैंडिडेट्स कंफ्यूज कैसे होते हैं कि गंगा रिवर वो ओरिजिनेट होता है गंगोत्री ग्लेशियर से, बट नहीं, ये कंसेप्ट अधूरा है। कंसेप्ट ये है कि भागीरथी रिवर ओरिजिनेट होता है आपका गंगोत्री ग्लेशियर से, ठीक है ना। अब यहाँ पे देखें हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है, उसके बाद हम वापस आ जाएंगे मैप पे, ठीक है। यहाँ पे देखें twenty four question, twenty four question कह रहा है river Dhauli Ganga joins river Alaknanda. अभी हमने कहा क्या देखा कि रिवर अलकनंदा सतोपंथ ग्लेशियर से ओरिजिनेट होता है, जो है आपका कहाँ पे, ग्रेटर हिमालय में, ठीक है। चीजें बिल्कुल क्रिस्टल क्लियर रखना, यहाँ पे चीजों को समझो। रिवर धौली गंगा ज्वाइन करता है रिवर अलकनंदा को, ठीक है, जो ओरिजिनेट हुआ था सतोपंथ ग्लेशियर से, कहाँ पे ज्वाइन करता है, रीजन बताएं, ठीक है। अब यहाँ पे मैं बता दूं, ये जो आप ऑप्शंस देख रहे हो ये हैं आपके कौन से, पंच प्रयाग, ठीक है। और ये कहाँ पे पड़ते हैं, कौन सी स्टेट में, ये हैं उत्तराखंड में, ठीक है। अब ये सारे रीजन हमारे लिए इंपॉर्टेंट है क्योंकि यहाँ पे फाइव रिवर्स जो हैं और इन फाइव रीजन्स पे आके अलकनंदा को ज्वाइन करते हैं, इसलिए हमें ये सारा यहाँ पे पढ़ना पड़ेगा। तो यहाँ पे मैं आपको बता देता हूँ, ये देखो ये है आपका अलकनंदा रिवर, अभी बताया मैंने आपको, यहाँ से सतोपंथ ग्लेशियर से ये आ रहा है, ठीक है। जब ये सतोपंथ ग्लेशियर से आपका अलकनंदा रिवर आ रहा है, जब ये पहुंचता है कहाँ पे, विष्णु प्रयाग पे, ठीक है। पंच प्रयाग में से जो आपका एक प्रयाग है कौन सा, विष्णु प्रयाग, यहाँ पे जब पहुंचता है तो इसको ज्वाइन करता है रिवर धौली गंगा। और रिवर धौली गंगा खुद कहाँ से ओरिजिनेट होता है, ये होता है माना ग्लेशियर से, ठीक है। माना ग्लेशियर से ओरिजिनेट होता है आपका धौली गंगा और विष्णु प्रयाग पे, यहाँ पे लिख लो विष्णु प्रयाग पे river Dhauli Ganga plus river Alaknanda ये ज्वाइन करते, ठीक, कहाँ पे, विष्णु प्रयाग पे, ओके। उसके बाद यहाँ पे देखें, यहाँ से आपका अलकनंदा आ रहा है, अलकनंदा पहुंचता है नंद प्रयाग पे, ठीक है।
नंद प्रयाग पे जब अलकनंदा पहुंचता है तो रिवर अलकनंदा प्लस कौन सा रिवर यहाँ पे आके ज्वाइन करता है? रिवर मंदाकिनी, ठीक है। क्वेश्चन आ सकता है कि इस रीजन में, ठीक है, इस प्रयाग पे धौली सॉरी अलकनंदा को कौन सा रिवर आके ज्वाइन करता है, तो ये आपको याद रखना है, ठीक है ना। आप देखें थर्ड पे, थर्ड प्रयाग कौन सा आ गया हमारा? कर्ण प्रयाग, ठीक है, कर्ण प्रयाग। कर्ण प्रयाग पे कौन सा रिवर आके अलकनंदा को ज्वाइन करता है? पिंडार, ठीक है, river Pindar plus river Alaknanda, okay. Fourth पे आ जाएं, यहां पे आपका रुद्रप्रयाग, रुद्रप्रयाग, यहां पे रिवर अलकनंदा को कौन सा रिवर आके ज्वाइन करता है? मंदाकिनी, ठीक है। यहाँ पे देखिए ये आपका मंदाकिनी आ रहा है और ये अलकनंदा आ रहा है इस पॉइंट पे, जिसको कहा जाता है रुद्रप्रयाग। रुद्रप्रयाग पे river Alaknanda plus river Mandakini एक दूसरे को ज्वाइन करते हैं, ठीक है। अब फिफ्थ पॉइंट पे देखें, यहाँ पे मैं क्या लिख रहा हूँ, फिफ्थ प्रयाग है आपका देवप्रयाग, ठीक है, देवप्रयाग। यहाँ पे रिवर अलकनंदा को कौन सा रिवर आके ज्वाइन करता है? भागीरथी रिवर, ठीक है, रिवर भागीरथी। अब इन दोनों के कॉन्फ्लुएंस के बाद जो है आपका गंगा, उसकी फॉर्मेशन होती है। चीजें क्लियर है ना? क्वेश्चन आता है कि बताएं देवप्रयाग पे कौन से दो रिवर्स मीट करेंगे, ये भी आ सकता है। अब ये भी आ सकता है कि भागीरथी रिवर को देवप्रयाग पे कौन सा रिवर आके मीट करता है, उसके बाद आपकी गंगा की फॉर्मेशन होती है, ठीक है। अब यहाँ पे आपको चीजें बिल्कुल यहाँ पे क्लियर रखनी है, आपको समझ आएगी, मैं थोड़ा रिवाइज करवा देता हूँ। यहाँ से आपका आ रहा है रिवर अलकनंदा, विष्णु प्रयाग पे धौली गंगा ज्वाइन कर रहा है, नंद प्रयाग पे अलकनंदा को मंदाकिनी ज्वाइन कर रहा है, कर्ण प्रयाग पे अलकनंदा को पिंडार रिवर ज्वाइन कर रहा है और रुद्र प्रयाग पे अलकनंदा को मंदाकिनी रिवर ज्वाइन कर रहा है और देव प्रयाग पे भागीरथी और अलकनंदा जो है वो यहाँ पे मीट कर रहे हैं, उसके बाद आपका गंगा जो है वो बन रहा है यहाँ पे, ठीक है ना। चीजें बिल्कुल क्लियर है ना। अब आ जाए यहाँ पे हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है, ठीक है। अब क्वेश्चन क्या था, <clears throat> river Dhauli Ganga joins river Alaknanda, ठीक है। हमारा ये मेन रिवर है अलकनंदा जो सतोपंथ ग्लेशियर से आ रहा है, इसको यहाँ पे छोटे छोटे रिवर्स ज्वाइन कर रहे हैं। अब वो छोटे छोटे रिवर्स कौन कौन से रीजन पे आके ज्वाइन कर रहे हैं, ठीक है, वो हमें याद रखना है। धौली गंगा का बोला गया रिवर अलकनंदा को कहाँ पे ज्वाइन करता है, वो करता है आपका विष्णु प्रयाग पे, ठीक है। हमने देख लिया ना, विष्णु प्रयाग पे करता है, ठीक है, विष्णु प्रयाग इसका राइट आंसर होगा। उसके बाद river Nandakini joins river Alaknanda, ठीक है, बताएं अलकनंदा को नंदाकिनी कहाँ पे ज्वाइन करता है, नंद प्रयाग पे, ठीक है। उसके बाद रिवर पिंडार, ठीक है, ज्वाइंस अलकनंदा, बताएं कहाँ पे रिवर अलकनंदा को पिंडार रिवर ज्वाइन करता है, तो वो करता है कर्णप्रयाग पे, ठीक है। उसके बाद रिवर अलकनंदा को रिवर मंदाकिनी, ठीक है, कहाँ पे ज्वाइन करता है, तो वो करता है आपका रुद्रप्रयाग पे, ठीक है।
जो है आपका फोर्थ वन और फिफ्थ वन देवप्रयाग। ये इंपॉर्टेंट क्यों है, यहाँ पे भागीरथी और अलकनंदा ज्वाइन करते हैं एक दूसरे को, उसके बाद आपका गंगा जो है वो बनता है। यहाँ पे देख ले Bhagirathi river, river Bhagirathi joins river Alaknanda in Devprayag, ठीक है। अब बताएँ Yamuna which is the longest tributary. यहाँ से हमें ये भी पता चला जो यमुना है वो लॉन्गेस्ट ट्रिब्यूटरी है किसकी, रिवर गंगा की, ठीक है। ज्वाइंस गंगा एट, वहां बताएं कहाँ पे यमुना जो है वो गंगा को ज्वाइन करता है, कौन से रीजन पे बताएं, विष्णु प्रयाग पे, नंद प्रयाग पे, ठीक है, कर्ण प्रयाग पे या प्रयागराज पे, बताएं। इसका जो राइट आंसर है वो आपका D one that is Prayagraj, ठीक है। मैं बता दूं प्रयागराज ये आज आपको पता है किसका नाम है, इलाहाबाद का, ठीक है। इलाहाबाद का नाम चेंज करके प्रयागराज रखा हुआ है, ठीक है ना। उसके बाद राजाजी नेशनल पार्क, ठीक है, Rajaji national park is situated in which state, UK, UP, Bihar या West Bengal. And the right answer is UK, ठीक है। उत्तराखंड में आपका राजाजी नेशनल पार्क, अभी मैं आपको नीचे बता दूंगा कहाँ पे पड़ता है ये, ठीक है। उसके बाद आ, मैं आपको ये भी बता दूं राजाजी नेशनल पार्क से, ठीक है, इस पार्क से आपका जब रिवर गंगा बनता है वो यहाँ से फ्लो करता हुआ गुजरता है, ठीक है ना। चीज़ें बिल्कुल क्लियर रखना। यहाँ पे देखिए थर्टी वन क्वेश्चन कह रहा है river Hooghly is distribute is the distributary of which of the following river. River Hooghly कौन से इंपॉर्टेंट रिवर की डिस्ट्रीब्यूटरी है? अगर ये मेन रिवर आ रहा है किसी पॉइंट पे, ये मेन रिवर डिवाइड हो रहा है, ठीक है। अब ये जो इसकी डिवीजन हुई है ना, ये और ये ये डिस्ट्रीब्यूटरीज होंगी किसकी, मेन रिवर की, ठीक है। और ट्रिब्यूटरी क्या होता है, जब ये मेन रिवर आ रहा होता है इसको कोई और रिवर आके यहाँ पे ज्वाइन करता है, ये होता है ट्रिब्यूटरी। और जो मेन रिवर जो इसकी जो डिवीजन हो जाती है उसको हम बोलते हैं डिस्ट्रीब्यूटरी, ठीक है। अब यहाँ पे पूछा है रिवर हुगली बताएं को डिस्ट्रीब्यूटरी है कौन से रिवर की, गंगा की है, अलकनंदा की है, भागीरथी की है, पिंडार रिवर की है, ठीक है। मैं बता दूं गंगा की डिस्ट्रीब्यूटरी है आ, कौन सी, गंगा जो है रिवर हुगली जो है डिस्ट्रीब्यूटरी है किसकी, गंगा की। कैसे अभी हम देखेंगे। और ये जो पॉइंट था ना जहां से गंगा रिवर जो है वो डिस्ट्रीब्यूट हो जाता है, ठीक है, दो इसकी डिविजन्स बन जाती हैं, इस पॉइंट को बोला जाता है क्या, अभी हम यहाँ पे देखेंगे आगे भी, तो यहाँ पे बता देता हूँ फराखा, ठीक है, फराखा बैरेज, ओके, इसको भी आप क्लियर रखना। फराखा बैरेज बोला जाता है जहां पे, और ये फराखा बैरेज कहाँ पे पड़ता है, मुर्शिदाबाद डिस्ट्रिक्ट में है, और मुर्शिदाबाद डिस्ट्रिक्ट आपका वेस्ट बंगाल में है, ठीक है ना। तो फराखा बैरेज में इसकी दो डिस्ट्रीब्यूटरीज बन जाती है गंगा रिवर की, और ये एक बन एक को कहते हैं रिवर हुगली और दूसरी दूसरी डिवीजन को क्या कहते हैं रिवर पद्मा, ठीक है। अभी हम थोड़ा ऊपर यहाँ पे नीचे और देख के चीज़ों को क्लियर करेंगे। थर्टी टू क्वेश्चन यहाँ पे देखें, कह रहा है in which the following region, ठीक है, गंगा फॉर्म से डिस्ट्रीब्यूटरी, तो वो है आपका क्या, कहाँ पे भी मैंने आपको बताया फराखा में गंगा अपनी डिस्ट्रीब्यूटरीज को बनाता है। अभी यहाँ पे नीचे मैंने इमेज लगाई है, वहां पे क्लियर हो जाएगा, यहाँ पे देख लिया आप, ठीक है, ये है आपका रीजन फराखा, ठीक है। या यहाँ पे जब गंगा यहाँ से आ रहा होता है, फराखा में आने के बाद ये एक डिस्ट्रीब्यूटरी बना लेता है जिसको आप कहते हो रिवर हुगली, यहाँ पे देख सकते हैं रिवर हुगली। उसके बाद एक डिस्ट्रीब्यूटरी है रिवर पद्मा, ठीक है, रिवर पद्मा बन जाता है, ठीक है, डिवाइड होने के बाद, और रिवर हुगली बन जाता है, ठीक है। ये दो डिवीजन से रिवर गंगा की, ठीक है, river Hooghly and river Padma. और मैं बता दूं जो रिवर पद्मा है ये जाता है कहाँ पे, बांग्लादेश में, बांग्लादेश में जाता है। और जो आपका रिवर हुगली है ये कलकत्ता से होता हुआ बे ऑफ बंगाल में चला जाता है, ठीक है ना। ये चीज़ें बिल्कुल क्लियर रखना। फराखा एक पॉइंट है वेस्ट बंगाल में, फराखा बैरेज, ठीक है, जहाँ पे क्या होता है, जहाँ पे आपका गंगा डिस्ट्रीब्यूटरीज को बना लेता है, एक बनाता है रिवर हुगली और दूसरी बनाता है आपका रिवर पद्मा, ठीक है। और ये रिवर पद्मा कहाँ पे जाता है, बांग्लादेश में। बांग्लादेश में जाने की वजह से इस रिवर गंगा को बोला जाता है इंटरनेशनल रिवर, ठीक है। और रिवर जो आपका हुगली है ये कहाँ पे जाता है, कलकत्ता में, ठीक है, कलकत्ता से होता हुआ फिर बे ऑफ बंगाल में, ठीक है ना। उसके बाद यहाँ पे आप देखें, यहाँ पे मैंने ऊपर क्लियर किया हुआ है, ठीक है, कहाँ पे जाता है, कहाँ से अपनी डिस्ट्रीब्यूटरीज बनाता है, फराखा से, ठीक है। अब बताएं थर्टी थ्री क्वेश्चन का answer, total length of river Ganga, total length कितनी है रिवर गंगा की, टू टू फाइव किलोमीटर, ठीक है। उसके बाद थर्टी फोर क्वेश्चन यहाँ पे क्या कह रहा है, Ganga river is an international river because, क्योंकि रिवर पद्मा, रिवर पद्मा बन के ये कहाँ पे जाता है, ये जाता है बांग्लादेश में, ठीक है। उसके बाद what does Panchprayag means, Panchprayag का क्या मतलब है और सिचुएटेड कहाँ पे, सिचुएटेड इन उत्तराखंड। और अगर हम बात करें इसका क्या मतलब है, इसका मतलब है set of five holy river, ठीक है, वो हमने देख लिए कौन कौन से। थर्टी सिक्स क्वेश्चन क्या है, total area covered by river Ganga, बताए कितना है टोटल एरिया, कितना जो है covered by river Ganga is वो कितना है बताएं। तो इसका जो राइट आंसर है वो है आपका eight point six lakh square kilometre, ठीक है। उसके बाद थर्टी सेवन क्वेश्चन यहाँ पे कह रहा है Sundarban delta is the result of deposition of which river, ठीक है, सुंदरबन डेल्टा, ठीक है, जो आपका सबसे बड़ा डेल्टा है वर्ल्ड का, वो डिपॉजिट किसकी डिपोजिशन से बनता है, तो मैं आपको बता दूं वो आपका बनता है रिवर गंगा ब्रह्मपुत्रा, ठीक है, रिवर मैग्मा, ठीक है ना, इनकी डिपोजिशन से आपका सुंदरबन डेल्टा की फॉर्मेशन होती है, ठीक है। ये डेल्टा कैसे फॉर्म होता है, जब एक रिवर आता है, ठीक है, वो अपने साथ जब डिपोजिशंस लेके आता है, ठीक है, जब वो अपने साथ सैंड सील्ड स्टोन लेके आता है, वो जब फाइनली कहाँ पे जब जाता है, अपने माउथ में, माउथ में जाने से पहले वो डिपोजिशन कर देता है, ठीक है, डिपोजिशन कर देता है जो अपने साथ वो लेके आया होता है सेडिमेंट्स वगैरह, ठीक है। जब वो डिपोजिशन करता है, जब काफ़ी सालों से वहाँ पे डिपोजिशन होती रहती है, ठीक है ना, तो वहाँ पे क्या बन जाता है आपका बहुत बड़ा डेल्टा, तो उसी का नाम है क्या, सुंदरबन डेल्टा, ठीक है ना। अब यहाँ पे देखिए ये है राइट बैंक ट्रिब्यूटरीज। आज के इस लेक्चर में हम ट्रिब्यूटरीज नहीं कवर करेंगे। आज के लेक्चर में हमने गंगा देखा, ठीक है, वहाँ पे देखा कि गंगा जो है कौन से दो रिवर्स के बाद जो है आपकी गंगा की फॉर्मेशन होती है कॉन्फ्रेंस के बाद, ठीक है।
नेक्स्ट लेक्चर में हम करेंगे ट्रिब्यूटरीज को। यहाँ पे आप ये याद रख लेना, right bank tributaries Ganga river की कौन सी है, यमुना, उसके बाद सोन, दामोदर, तामसा, उसके बाद करमनासा, उसके बाद पुनपुन, उसके बाद चंदन, उसके बाद रूप नारायण, उसके बाद लेफ्ट बैंक ट्रिब्यूटरीज हैं, ठीक है, और वो है आपकी ब्रह्मपुत्रा, महानदी, कोसी, उसके बाद गंडक, घाघरा, गोमती, गारा, उसके बाद रामगंगा, ठीक है। उसके बाद यह है गंगा का फ्लो, ठीक है। उसके बाद यहाँ से आप देख लें ये यमुना जो है कहाँ पे आके, इलाहाबाद में, इलाहाबाद में यमुना आके जो सबसे लॉन्गेस्ट ट्रिब्यूटरी है गंगा की, इलाहाबाद में आके इसको मीट करता है, ठीक है, जिसको क्या बोलते हैं आज आपको मैंने अभी बताया, ठीक है, प्रयागराज, प्रयागराज बोलते हैं। उसके बाद यहाँ पे वाराणसी से होता हुआ पटना, उसके बाद यहाँ पे देखें, उसके बाद यहाँ पे फाइनली जब ये पहुँचता है कहाँ पे, इस पॉइंट पे, ठीक है, यहाँ से ये डिवाइड हो जाता है, यहाँ पे एक रिवर हुगली चला जाता है, उसके बाद यहाँ पे बांग्लादेश में चला जाता है एज ए रिवर पद्मा, ठीक है, और फाइनली यहाँ पे ये बनाता है सबसे बड़ा डेल्टा जिसको कहा जाता है सुंदरबन डेल्टा, ठीक है ना। तो यहाँ पे भी आपको मैंने बताया वो पॉइंट जहाँ पे ये डिवाइड हो जाता है, ठीक है, जहाँ पे रिवर इस गंगा की डिवीज़न हो जाती है as a river Hooghly and as a river Padma, ठीक है, एंड जब पद्मा बन के वो बांग्लादेश में जाता है और हुगली बन के कलकत्ता से होता हुआ बे ऑफ बंगाल में फाइनली चला जाता है। यहाँ पे हमने देखा पांच प्रयाग को, ठीक है ना। तो आज के सेशन में इतना ही, ठीक है। आपको मेरे ये द्वारा सेशन कैसा लगा प्लीज़ लाइक करके बताना, ठीक है। किसी तरह का कोई आपको डाउट है इसी वीडियो के नीचे कमेंट करें, I will answer you definitely. उसके बाद इसके pdf की बात रही तो आपको Telegram channel पे मिल जाएगा, Study Point-JK सर्च कर सकते हो टेलीग्राम पे, या आप इसी वीडियो की डिस्क्रिप्शन में चले जाना, वहाँ पे आपको लिंक भी मिल जाएगा और हमें फॉलो भी कर सकते हो आप यूट्यूब पे, ठीक है। Thank you guys, bye.